Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the unlimited struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल the unlimited struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। research methodology की सीरीज़ में आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है testing of soundness of a measurement, कि एक मेजरमेंट की soundness को हम कैसे टेस्ट करेंगे। मतलब कि जब हम कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं, कुछ मेज़र करने जा रहे हैं, मेज़र का सिंपल मतलब था कि दो वेरिएबल्स हैं, दो चीज़ें हैं, एक को कन्वर्ट करना है दूसरे में, मतलब एटीट्यूड को हमने मापना है न्यूमेरिकल टर्म्स में, मतलब एक सेट को, सेट ऑफ डाटा को हमने दूसरे सेट में कन्वर्ट करना है अपनी समझ के लिए, डेटा को इंटरप्रेट करने के लिए और रिजल्ट्स फाइंड आउट करने के लिए। तो एक मेजरमेंट जो होता है, मतलब जो इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ कर रहे हैं मेजर करने के लिए कुछ भी, उसको मेजरमेंट स्केल बोलेंगे। तो उस मेजरमेंट स्केल की soundness हमें कैसे पता लगेगी कि कितना सटीक रिजल्ट देता है, रिजल्ट सही देता भी है कि नहीं देता है, और कौन-कौन से एस्पेक्ट जो हैं वो हमें ध्यान रखने पड़ेंगे एक मेजरमेंट स्केल को टेस्ट करने के लिए, या उसकी किस तरह से इसको यूज़ किया जाएगा रिसर्च में, क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे आज के टॉपिक में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल the unlimited struggler को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और Facebook और इंस्टाग्राम है पेज, हाँ, पे पेज है हमारा the unlimited struggler के नाम से, उसको लाइक करें, फॉलो करें। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि Paper 1 और Paper 2 के नोट्स जो हैं वो बहुत ही मिनिमम रेट्स पे आपको अवेलेबल करवा रहे हैं the unlimited struggler team, और ये नोट्स जो हैं हैंड रिटन नोट्स हैं, आपको बहुत फ़ायदा इनसे मिलेगा। तो जिसको भी रिक्वायर्ड होंगे वो मुझे व्हाट्सएप कर सकता है, कॉल कर सकता है। तो आइए डिस्कस करते हैं कि soundness of a measurement scale को हम कैसे टेस्ट करेंगे। देखिए, कई बार क्या होता है कि जब हम इंस्ट्रूमेंट को अप्लाई करते हैं सर्वे के दौरान, या हम मतलब सर्वे कंडक्ट कर रहे हैं, रिस्पोंडेंट से हम क्या कर रहे हैं, सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, कुछ चीज़ें पूछ रहे हैं, उसको भर रहे हैं, क्वेश्चनर फिल कर रहे हैं, या हम इंटरव्यू कर रहे हैं, या हम शेड्यूल्स फिलअप करवा रहे हैं, तो उस टाइम पे क्या होता है, कुछ एक मिस्टेक्स रह जाती हैं। अब वो मिस्टेक्स चाहे रिस्पोंडेंट के एंड पे हो, जिससे हम सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, जिससे हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, या मेज़र करने में गलती रह गई हो, उन्नीस इक्कीस का फ़र्क आ गया हो, हमने कुछ और लिख दिया जबकि कुछ और था, या कुछ सिचुएशनल फैक्टर हो सकते हैं जिनकी जिनकी इंटरफेरेंस की वजह से जो है वो रिजल्ट्स उतने सही नहीं आए जितने आने चाहिए थी, या फिर हो सकता है हमारा इंस्ट्रूमेंट जिसका हम यूज़ कर रहे हैं मेजरमेंट के लिए, जिस स्केल का यूज़ कर रहे हैं, वही शायद गलत हो सकता है। तो इसकी वजह से जो है वो हमारे रिजल्ट्स वेरी करेंगे, हमारी जो इन्फ्रेंसेज हैं वो वेरी करेंगी, और जो एक्चुअली होना चाहिए था वो हो नहीं पाएगा, और जो रिजल्ट आने चाहिए थे वो आ नहीं पाएंगे। तो ये सब चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट होती है, एक रिसर्चर को ध्यान रखनी पड़ती है, ताकि ये समझ ले कि जो भी हम स्केल यूज़ कर रहे हैं मेजरमेंट स्केल, ठीक है, अ, कुछ भी मेज़र करने के लिए, वो एक साउंड स्केल हो, एक अच्छा स्मूथ स्केल हो और उसमें गलतियाँ होने की संभावना या रिजल्ट्स गलत आने की संभावना या मेजरमेंट गलत होने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर हो या हो ही ना। जब भी बात आती है soundness ऑफ मेजरमेंट स्केल की, तो उस टाइम पे हम तीन एस्पेक्ट को बड़ा ध्यान रखते हैं, या हम कह सकते हैं कि तीन टेस्ट जो करना वो बहुत ज़रूरी होते हैं। उसमें पहला आता है टेस्ट ऑफ Validity, दूसरा आता है टेस्ट ऑफ Reliability और तीसरा जो आता है टेस्ट ऑफ Practicality। इन तीनों को हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि इनका क्या रोल रहता है, क्या ये होते हैं और किस तरह से इनको हम मतलब देखेंगे इस नज़रिए से, मेजरमेंट स्केल के नज़रिए से। सबसे पहले बात करेंगे टेस्ट ऑफ Validity की। देखिए Validity का मतलब क्या है? Validity का मतलब है कि एक रिसर्चर जो चीज़ मेजर करना चाह रहा है, क्या उसको वही वो चीज़ मेज़र कर पा रहा है या उसको वही चीज़ मेज़र करके मिल रही है इंस्ट्रूमेंट के द्वारा। जो भी मेजरमेंट स्केल वो यूज़ कर रहा है उससे वही चीज़ वो एक्चुअली मेज़र कर पा रहा है जो वो करना चाह रहा था। मतलब जो उसने माइंड में एक चीज़ रखी थी, कुछ पैरामीटर्स रखे थे, कुछ स्टैंडर्ड्स रखे थे कि इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में अगर मुझे, अ, मेजरमेंट मिलता है, माप मिलता है, तो वो सही रिजल्ट होगा। तो क्या वो उतना उसको मिल पा रहा है या जैसा उसने सोचा था रिजल्ट्स वैसे ही आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। अगर वो चीज़ वैसे ही हो रही है जैसे उसने सोचा था, कोई भी डिफरेंस नहीं आ रहा है, तो हम ये मान के चलेंगे कि हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है मेजरमेंट का वो एक वैलिड इंस्ट्रूमेंट है और वो इंस्ट्रूमेंट जो है बिल्कुल ट्रू पिक्चर हमें प्रोवाइड कर पा रहा है फिनोमिना की, और जो भी हम मेजर कर रहे हैं वो एक बिल्कुल सही जो सटीक चीज़ है जो मेजर की जानी चाहिए और जिस जो रिजल्ट्स आने चाहिए वही आ रहे हैं। जब बात आती है Validity की, तो तीन तरह की Validity इंपॉर्टेंट होती है। एक तो कंटेंट Validity, दूसरी क्राइटेरियन रिलेटेड Validity और तीसरी कॉन्स्ट्रक्ट Validity। कंटेंट Validity का क्या मतलब है? It is extent, uh, to which a measure, uh, measuring instrument provides adequate coverage of the topic under study. कि इसका मतलब है कंटेंट Validity का क्या मतलब है कि हमारे रिसर्च में कुछ एक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पे हाइपोथेसिस फ्रेम होते हैं और उन हाइपोथेसिस और ऑब्जेक्टिव को मद्देनजर रखते हुए हम क्या करते हैं, जो हमारा क्वेश्चनायर है, जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है, उसके आइटम्स हम फ्रेम करते हैं, मतलब उसके क्वेश्चंस बनाते हैं। तो हम ये मान के चल रहे हैं और ये होना चाहिए कि जो हमारे क्वेश्चंस हैं, आइटम्स हैं, उनके हिसाब से जो रिजल्ट्स आएँगे वो हमारे ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव्स को मीट आउट करेंगे। तो अगर तो हमारे ऑब्जेक्टिव्स को, को मीट आउट कर पा रहे हैं वो रिजल्ट्स, या जो हम मेज़र कर पा रहे हैं, उससे हमारे ऑब्जेक्टिव मीट आउट हो रहे हैं और जो हमको फाइंड करना था वही फाइंड हो रहा है, तो हम ये मान के चलेंगे कि कंटेंट Validity जो है वो that is good for that instrument, उस इंस्ट्रूमेंट की कंटेंट Validity सही है और कंटेंट Validity जो है हमेशा सही रहेगी उस इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करने से, और कंटेंट Validity जो है वो सेटिस्फाई हो रही है। मतलब हमारे ऑब्जेक्टिव मीट आउट होने चाहिए। जो टॉपिक अंडर कंसिडरेशन है उसका एम जो है, उसका पर्पज जो है वो मीट आउट होना चाहिए। दूसरी Validity आती है criterion related validity. Criterion related validity का मतलब है कि यहाँ पे रिसर्चर एक प्रिडिक्शन लेके चलता है कि उसके पास जो आउटकम आएगी मेजरमेंट के बाद वो क्या आउटकम आएगी। तो उस प्रिडिक्टिव आउटकम के हिसाब से अगर उसको जो है आउटकम मिल रही है, सपोज उसने मान, वो मान के चल रहा है या जो फिनोमिना उसने लिया है, हाइपोथेसिस लिया है, उसके रिजल्ट्स जो हैं वो फोर और फाइव के बीच में वेरी करेंगे। तो ये मान के चल रहा है कि अगर मुझे मैक्सिमम रिस्पॉन्सेज जो हैं मेजॉरिटी ऑफ द रिस्पोंडेंट के फोर और फाइव के बीच में आते हैं तो मैं मान लूँगा कि ये बिल्कुल सही चीज़ मुझे मिली है या जो मैं मान के चल रहा था वही मुझे अचीव हो रहा है। और उसके जो रिजल्ट्स हैं, उस जो मेजरमेंट करता है तो मैक्सिमम रिस्पॉन्सेज जो हैं फोर और फाइव के बीच में वेरी कर रहे हैं, तो मतलब वो स्केल जो हमने बनाया था वो बिल्कुल सही है और जो आउटकम हमने प्रिडिक्ट पहले कर रखी थी उसी के हिसाब से हमें आउटकम मिल रही है। तो इससे जो है हमारी क्राइटेरियन Validity जो है वो सेटिस्फाई हो रही है। क्राइटेरियन Validity को हम एक प्रिडिक्टिव Validity बोल सकते हैं, कंकरेंट Validity बोल रहे हैं कि मतलब जो हमको मापना था, जो हम आउटकम माइंड में सेट, सेट करके बैठे थे कि मेरे रिजल्ट्स इस फिगर के आसपास आएंगे, वो हमें मिल रहा है। इससे क्राइटेरियन Validity जो है वो सेटिस्फाई हो रही है और वो इंस्ट्रूमेंट जो है क्राइटेरियन Validity को सेटिस्फाई करने के लिए एक गुड इंस्ट्रूमेंट होगा। इसके बाद बात आती है Validity के थर्ड टाइप की, कंस्ट्रक्ट Validity. कंस्ट्रक्ट Validity एक ऐसी Validity होती है जो एक रिलेशनशिप या हम बोले कोरिलेशन एस्टेब्लिश करती है डिफरेंट प्रोपोजिशंस के बीच, या जो भी रिलेटेड एस्पेक्ट्स होंगे उन रिलेटेड एस्पेक्ट्स के बीच में जो है वो मेन ऑब्जेक्टिव का या मेन हमारा जो फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव होगा या जो चीज़ हम टॉपिक होगा उसका एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर पा रही है। मतलब कि हम एक कोरिलेशन देखना चाह रहे थे मान लीजिए, या हम कुछ रिलेटेड एस्पेक्ट्स को फाइंड आउट करना चाह रहे थे अपने स्टडी से रिलेटेड, कुछ एक टॉपिक से रिलेटेड या एक टॉपिक से डिफरेंट एस्पेक्ट हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं और मल्टीपल एंगल से एक कॉन्सेप्ट को देखने की कोशिश कर रहे हैं। और जब हमने रिस्पॉन्सेज लिए उस जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ हमने किया, जो आइटम फ्रेम्स की थी, उसके हिसाब से जो रिजल्ट आ रहे हैं वो बिल्कुल सटीक आ रहे हैं। माने जो हमने रिलेटेड एस्पेक्ट समझने थे वो हमें मिल रहे हैं कि मैक्सिमम रिस्पॉन्सेज उसके आसपास आ रहे हैं या उससे संबंधित आ रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि एक प्रिडिक्टिव कोरिलेशन जो था हमारे माइंड में, जो हमने प्रिडिक्ट किया था कि इस पर्टिकुलर आइटम का जो, जैसे मान लीजिए एटीट्यूड का रिलेशनशिप एंगर के साथ हो सकती है, एटीट्यूड की रिलेशनशिप है जो है वो हैप्पीनेस के साथ हो सकती है, से फॉर एग्जांपल। तो अगर वैसा ही कुछ हो रहा है और हमें रिजल्ट वैसे ही हाइपोथेटिकल मिल रहे हैं जो हमने प्रिडिक्ट किए थे, तो हम मान लेंगे कि इससे कंस्ट्रक्ट Validity जो है वो सेटिस्फाई हो रही है और हमारा मेजरमेंट ऑफ स्केल जो है वो एक गुड मेजरमेंट स्केल है कंस्ट्रक्ट Validity को सेटिस्फाई करने के लिए। अब दूसरा जो टेस्ट आता है वो है टेस्ट ऑफ Reliability. Reliability को फाइंड आउट करना या मेजर करना या हम कहें कि सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से। Validity, Reliability और practicality जो मैंने तीन चीज़ें बताई। Reliability का मतलब यहाँ पे ये है कि जैसे मान लीजिए हमने कुछ मेजर किया और जो हम मेजर करना चाहते थे, जो रिजल्ट हम मान के चले थे कि मुझे फोर और फाइव के बीच में रिजल्ट्स आएंगे, और एक सैंपल को मैंने टेस्ट किया, एक सैंपल के ऊपर मैंने मतलब रिस्पॉन्सेज लिए, रिस्पोंडेंट से एक सैंपल कलेक्ट किया या एक सैंपल से डाटा लिया, तो उसने जो रिस्पॉन्सेज फिलअप किए वो फोर से फाइव के बीच में फिलअप किए। मैं मान गया कि मेरा मानना ये था कि फोर और फाइव के बीच में रिस्पॉन्सेज आएंगे तो एक सही इंस्ट्रूमेंट है, और रिस्पॉन्सेज भी फोर और फाइव के बीच में आए तो मतलब वो इंस्ट्रूमेंट जो हुआ वो वैलिड इंस्ट्रूमेंट हुआ। अब मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर मैं पचास सैंपल कलेक्ट करूँगा या पचास सैंपल पचास रिस्पोंडेंट से डाटा कलेक्ट करूँगा तो उनके रिस्पॉन्सेज जो हैं वो फोर और फाइव के बीच में वेरी करने चाहिए सबके या मैक्सिमम के। तो मैं देखता हूं कि जब भी जिस भी रिस्पोंडेंट के पास मैं जा रहा हूं वहां पे मुझे रिस्पॉन्सेज फोर और फाइव के आसपास ही मिल रहे हैं, मतलब मेरे मेजॉरिटी ऑफ द रिस्पोंडेंट्स ने मुझे फोर और फाइव के आसपास ही रिस्पॉन्सेज दिए। तो मैं ये बोलूँगा कि जो मैं आउटकम प्रिडिक्ट कर रहा था वही आउटकम मुझे बार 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 डिफरेंट एंगल से पूछने पर या डिफरेंट रिस्पोंडेंट्स को पूछने पर या डिफरेंट रिसर्चर के द्वारा पूछे जाने पर मुझे सेम आउटकम मिल रही है, मैक्सिमम टाइम सेम आउटकम मिल रही है। तो हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है, मेजरमेंट ऑफ स्केल जो है वो एक रिलायबल स्केल है, भरोसेमंद है कि मैं चाहे किसी भी एंगल से क्वेश्चन पूछूं, चाहे मैं किसी भी पर्सन से क्वेश्चन पूछूं या चाहे मेरी जगह कोई और पूछे, अगर रिजल्ट मुझे बार बार यही मिलेंगे जो मैंने प्रिडिक्ट किए थे या जो हमने मान के चले थे कि इसके बीच में वेरी करने चाहिए रिजल्ट एक स्केल के बीच में चार से पाँच के बीच में, तो मैं मानूंगा कि वो स्केल जो है, वो इंस्ट्रूमेंट जो है, वो मेजरमेंट स्केल जो है वो एक रिलायबल इंस्ट्रूमेंट है या स्केल है।
जैसे हम बोल सकते हैं कि देखिए, एक स्केल जो है वो स्केल मापता है किसी भी चीज़ को, चाहे वो नंबर्स में मापे, चाहे केजीज में मापे, चाहे वो मीटर्स में मापे, वो एक स्केल है। तो एक स्केल जो है रिलायबल हो सकता है। अब स्केल रिलायबल होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक स्केल ज़रूरी नहीं हर टाइम वैलिड ही हो। जैसे मान लीजिए एक वेटिंग मशीन है, वो वेटिंग मशीन पाँच किलो तक का वेट जो है वो बताती है। पाँच किलो से ऊपर उसका, उसके ऊपर अगर वेट रखा जाए तो वो पाँच किलो ही मैक्सिमम बताएगी, छः किलो या सात किलो या जितना भी ऊपर होगा वो नहीं बता पाएगी। तो अगर मान लीजिए मैं पचास किलो का उसके ऊपर भार रखता हूँ और वो वेटिंग मशीन जो है वो मुझे पाँच किलो ही बता रही है, तो मैं बोलूँगा ये वेटिंग मशीन जो है वो रिलायबल वेटिंग मशीन है, लेकिन ये वैलिड नहीं है। वैलिड इसलिए नहीं है कि <clears throat> मैं उस मशीन का काम था वेट बताना और उसने वेट बताया और उसकी मैक्सिमम लिमिट थी फाइव के जी तक वेट बताने की और उसने फाइव के जी मुझे रिफ्लेक्ट किया। तो जिस हिसाब से उसकी कोडिंग हुई थी, जिस हिसाब से उसकी कंस्ट्रक्शन हुई थी मशीन की, उस हिसाब से उस मशीन ने मुझे एक्यूरेट रिजल्ट दिए। और कंडीशन ये थी कि अगर फाइव के जी से ज़्यादा भार रखा जाएगा तो वो मैक्सिमम फाइव के जी ही डिस्प्ले करेगी। मैं उसके ऊपर पचास के जी का भार रखूँगा तो मैं बोलूँगा इट इज़ नॉट वैलिड, वो वैलिड नहीं हुई, जबकि वो रिलायबल थी। रिलायबल इसलिए थी क्योंकि उसका काम था वेट मापना और जो कंडीशन उसमें थी कि ये फाइव के जी तक वेट माप सकती थी, उसने माप के मुझे दिया तो वो वैलिड थी, वो रिलायबल थी। लेकिन पचास किलो का वेट वो डिस्प्ले नहीं कर रही है, इसलिए वो वैलिड नहीं हुई। मतलब कि एक इंस्ट्रूमेंट रिलायबल हो सकता है लेकिन ज़रूरी नहीं है वो हर केस में वैलिड हो, हर जगह पे एक इंस्ट्रूमेंट नहीं लगेगा। जिस पर्पज के लिए या जिस पर्टिकुलर कंडीशंस के हिसाब से उस इंस्ट्रूमेंट को फ्रेम किया गया, स्केल को फ्रेम किया गया है, उस कंडीशन में वो इंस्ट्रूमेंट रिलायबल भी हो सकता है और वैलिड भी हो सकता है। लेकिन अगर कुछ एक कंडीशंस चेंज होंगी, मान लीजिए मान लीजिए मैं रिस्पोंडेंट बदलता हूँ, एज ग्रुप बदलता हूँ, लोकेशन बदलता हूँ, प्रोडक्ट बदलता हूँ या क्वेश्चंस का ऑब्जेक्टिव बदल देता हूँ, तो मैं ये नहीं बोल सकता कि वो इंस्ट्रूमेंट हमेशा ही वैलिड रहेगा। कुछ एक कंडीशंस होती हैं जिनके अंडर वो रिलायबल होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि कंडीशन चेंज होने के बाद भी वो वैलिड ही रहेगा। रिलायबल हो सकता है लेकिन वैलिड नहीं हो सकता है अगर कुछ एक कंडीशन चेंज होती हैं। Reliability की टेस्टिंग में ही एक और चीज़ आती है कि इसके दो मेजर एस्पेक्ट्स होते हैं और वो दो मेजर एस्पेक्ट्स क्या हो सकते हैं, वो है एक तो स्टेबिलिटी, दूसरा इक्विवेलेंस डिजर्व स्पेशल मेंशन। अब ये दोनों क्या चीज़ें हैं?
द स्टेबिलिटी एस्पेक्ट जो हमें बोलता है, इसका कंसर्न होता है कंसिस्टेंट रिजल्ट से। मतलब जो रिजल्ट मुझे एक बार एक रिस्पोंडेंट्स को पूछने से मिले, मुझे दूसरे रिस्पोंडेंट को पूछने से भी वही रिजल्ट मिले, तीसरे से भी वही रिजल्ट मिले, चौथे से भी वही रिजल्ट मिले। मतलब मेरे रिजल्ट्स में जो है वो स्टेबिलिटी है। माने मैं जो मेजर कर रहा हूँ, मैं बार बार मेजर कर रहा हूँ, लेकिन हर बार मुझे उतना ही रिजल्ट मिल रहा है, तो मेरा इंस्ट्रूमेंट जो है वो स्टेबल है। और किसी भी इंस्ट्रूमेंट का स्टेबल होने का मतलब है वो रिलायबल है, और रिलायबल तभी होगा जब वो स्टेबल रिजल्ट मुझे देगा, कंस्टेंट, कंसिस्टेंट और कांस्टेंट रिजल्ट मुझे देगा। दूसरा है इक्विवेलेंस एस्पेक्ट। इक्विवेलेंस एस्पेक्ट का मतलब है कि how much error may get introduce by different investigator और डिफरेंट सैंपल्स। कि इसका मतलब है कि अगर मैं रिस्पोंडेंट चेंज करता हूँ, रिस्पोंडेंट अलग-अलग होते हैं, और या रिसर्चर बदलता हूँ या इन्वेस्टिगेटर बदलता हूँ जो रिस्पॉन्स लेने वाला है, तो कितने एरर आ रहे हैं, कितना नंबर ऑफ एरर इनकर हो रहे हैं। अगर नंबर ऑफ एरर में या चांसेस ऑफ एरर में बिल्कुल माइनर साइड फ़र्क आता है या बिल्कुल फ़र्क आता ही नहीं है, तो मैं मानूंगा वो जो इंस्ट्रूमेंट है वो रिलायबल है। पूछने वाला चाहे कोई भी हो, पूछना चाहे जिससे भी जाए, लेकिन हमें कुछ एक चीज़ ध्यान रखना चाहिए कि, अ, मतलब जिस कंडीशंस के साथ वो इंस्ट्रूमेंट फ्रेम किया जा, जाएगा वो इन कंडीशंस वहाँ अप्लाई होगी, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी पड़ेगी। कंडीशन वायलेट हुई तो हो सकता है हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है वो वैलिड ना हो। तो चाहे मैं उस तरह के किसी भी सैंपल से पूछूं, चाहे पूछने वाला कोई भी हो, अगर मुझे सेम रिजल्ट्स मिल रहे हैं तो इक्विवेलेंस एस्पेक्ट जो है वो यहाँ लग रहा है, मतलब मुझे इक्वल ही रिस्पॉन्स मिल रहे हैं, स्टेबल रिस्पॉन्स मिल रहे हैं, और मेरा इंस्ट्रूमेंट जो है वो रिलायबल इंस्ट्रूमेंट है। तीसरा एस्पेक्ट जो आता है soundness ऑफ मेजरमेंट में वो है test of practicality. Test of practicality का मतलब है कि मैंने इंस्ट्रूमेंट तो कंस्ट्रक्ट कर दिया, बना दिया, फ्रेम कर दिया, अब मैंने उसकी Reliability और Validity टेस्ट कर ली, वो बिल्कुल सही है, सटीक रिजल्ट मुझे दे रहा है, बार-बार पूछने पे मुझे सेम रिजल्ट मिल रहे हैं, प्रिडिक्शन के हिसाब से मुझे रिजल्ट मिल रहे हैं, लेकिन क्या उस इंस्ट्रूमेंट को यूज कर पाना जो है वो फिजिबल है कि नहीं है, वो इकोनॉमिकल है कि नहीं है, उसका कॉस्ट एस्पेक्ट हमें देखना पड़ेगा, कन्वीनियंस एस्पेक्ट मुझे देखना पड़ेगा, कितने अच्छे तरह से, कितना इजी है उसको यूज करना, और उसकी इंटरप्रेटेबिलिटी मुझे देखनी पड़ेगी कि उसको, उसके रिजल्ट्स को मैं कितने ईजिली इंटरप्रेट कर पा रहा हूँ। अगर मेरे मेजरमेंट स्केल के इंस्ट्रूमेंट के जो हैं वो इकोनॉमिक कन्वीनियंस और इंटरप्रेटेबिलिटी एस्पेक्ट जो हैं वो बिल्कुल सही हैं, ईजी हैं और वो उनके हिसाब से फिट बैठता है, तो वो इंस्ट्रूमेंट जो है वो बहुत ही सही इंस्ट्रूमेंट है, वैलिड भी है, रिलायबल भी है और एक साउंड इंस्ट्रूमेंट ऑफ मेजरमेंट है। इकोनॉमी से यहाँ मतलब है कि उस इंस्ट्रूमेंट से जब मैं मापूंगा किसी चीज़ को तो उसमें कॉस्ट कितनी इन्वॉल्व होगी, टाइम कितना कंज्यूम होगा, एफर्ट कितना ज़्यादा लगेगा। अगर इंस्ट्रूमेंट तो बढ़िया है लेकिन टाइम, कॉस्ट और एफर्ट बहुत ज़्यादा उसमें लगता है तो कहीं ना कहीं उसकी शॉर्टकमिंग वो रहेगी, लिमिटेशन वो रहेगी। दूसरी बात आती है कन्वीनियंस की, कि वो रिजल्ट तो मुझे सटीक दे रहा है, अच्छे रिजल्ट दे रहा है, बार बार उसका यूज करने पे मुझे सेम रिजल्ट मिल रहे हैं, लेकिन उसको आ, मतलब अप्लाई करने के लिए कोई कोडिंग बहुत ख़तरनाक है या कोडिंग बहुत टफ है, या मान लीजिए उसको मतलब बड़ी ध्यान से और बारीकियों से उसको अप्लाई करना पड़ेगा, या उसको अप्लाई करना थोड़ा टफ है, हर कोई इंसान उसको यूज़ नहीं कर सकता, हर सिचुएशन में उसको यूज़ नहीं किया जा सकता, या काफ़ी ज़्यादा चीज़ें, काफ़ी ज़्यादा मतलब हम ये बोल सकते हैं एजम्पशंस हैं उसके पीछे, तो भी थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, वो प्रैक्टिकली फिजिबल नहीं हुआ आपका मेजरमेंट ऑफ स्केल, वो इंस्ट्रूमेंट प्रैक्टिकली आप यूज़ करना उसको थोड़ा मुश्किल रहेगा, तो ये भी उसकी एक लिमिटेशन हो जाती है। मतलब हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है ईजी टू यूज़ होना चाहिए। तीसरी बात यहाँ पे आती है इंटरप्रेटेबिलिटी, कि उसके जो रिजल्ट्स हैं उनको हम किस तरह से इंटरप्रेट करेंगे, उन पे क्या-क्या कंडीशंस लगेंगी, उसके रिजल्ट्स को किस तरह से समझेंगे, क्या उनको एनालाइज करने में उसको कितना वक्त लगेगा, किस तरह का मेथडोलॉजी लगेगी। वो अगर बहुत ही डिफ़िकल्ट है या बहुत रेयर केसेस में यूज होती है या बहुत ही मतलब मुश्किल है उसके रिजल्ट्स को इंटरप्रेट कर पाना, तो हम बोलेंगे कि वो प्रैक्टिकली साउंड नहीं है वो हमारा इंस्ट्रूमेंट। मतलब हमारा इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए जिसके रिजल्ट्स को हम इजीली इंटरप्रेट कर पाएँ with the help of easy methodology, या जो भी मेथड हम यूज़ कर रहे हैं वो रिसर्चर इन्वेस्टिगेटर जो है वो इजीली उसको प्रैक्टिकली यूज कर पाए। तो मतलब हमने ये जान लिया कि एक मेजरमेंट ऑफ स्केल जो है वो साउंड तभी हो सकता है जब वो वैलिड हो, रिलायबल हो और प्रैक्टिकली पॉसिबल हो उसको यूज़ करना, और उसके रिजल्ट तभी जो हैं वो सही आएंगे। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको कभी इग्नोर मत कीजिएगा। अगर Validity, Reliability और Practicality जो है इग्नोर की रिसर्च में तो रिसर्च पूरा ही इग्नोर हो गया। Thanks for listening, thanks for watching. Like करें, कमेंट करें अगर अच्छा लगा, और सब्सक्राइब और शेयर करें the unlimited struggler को। आपकी कोई भी क्वारी होती है आप मुझे मेल कर सकते हैं S K sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पर, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.